विधान सभा में मुख्यमंतरी नितीश कुमार के महिलाओं को लेकर दिये गए विवादित बयान पर बवाल थम नहीं रहा गुरुआर को बीजेपी के विधायकों ने शीत कालिन सत्र के दौरान जोरदार हंगामा किया सदन के बाहर बीजेपी महिला विधायक भागीरती देवी ने गंभीर आरोप लगाये हैं उन्होंने कहा है कि सीएम और जिप्टिस सीएम अपने तकिये की नीचे सेक्स वाली किताब रखकर सोते हैं इन्हें शर्म नहीं आती है उन्होंने मीडिया को सम्वोधित करते हुए कहा कि मुख्यमंत्री का मानसिक संतुलन बिगड़ गया है वो गांजा पीकर कुछ भी ब योग कि सरम है वोग कि लाज है सरकार बना है वे सरब है के लाज है सब पट्राइश के बात करते हैं तो अपना बीदेश में रहे अपना बीदेश में रहे हैं अब प्राइश के बैटी बहुत तपास इजत है बट्राइश के बात करा हैं रावडी जी ना होई उनका लाज ना लॅए उनका बेटा अनिटिसकुमार के बड़ा पक शले वएली रावडी तपक सले वएली तो इब रहे हु महिला ना होई बड़ा पक शले ना होई इजट उड़ार के माफिय अपसाद है माफी मेंगले से अनकी के बोल रहे थी कर दो निकल रहे हैं जो रहे हो रहे हो सरकार में जदी राजत सरकार में कोई उलो के भैलू ना है कोई इजत ना है अगर भैलू आई जड़ाता तही से मन भयान उलोग नहीं देते नितिसकुबाण लेकिन ठीक है माफी उंबाग रहे हैं आपके हमारा सब्सक्राइब गल्ती होगी है उगंदा गंदा बहात माफी मांग रहे हैं गंदा करके उता खुद गंदा है लोग उगंदा है विदेशों में तो सेक्स एडूकेशन की बाता है विदेश विदेश है अई बिहार है